उसकी पकड़ से हम नहीं बच सकते। क्या इसके लिए आपको सजा नहीं मिलेगी? जरूर मिलेगी और मिल रही है। कभी गुजरात होगा, कभी मुजफ्फरनगर होगा, मधुबनी होगा, दरभंगा होगा, मेरठ होगा, बटला हाउस होगा, सब होगा। आपकी आस्था और धारणा कमजोर हो गई है। क्या हो गया है तुम में कि ईश्वर के मार्ग में उन कमजोर पुरुषों और स्त्रियों के लिए संघर्ष नहीं करते, जो प्रार्थनाएं करते हैं, हमारे रब तू हमें इस बस्ती से निकाल जिसके लोग बहुत अत्याचारी हैं, और हमारे लिए अपनी ओर से तू कोई समर्थक नियुक्त कर, हमारे लिए अपनी ओर से तू कोई सहायक नियुक्त कर। अध्याय 4 श्लोक 75। ये आदेश आपके लिए आपका, धर्मशास्त्र आपका, ईश्वर आपका, आस्था और धारणा आपका, फैसला भी आपका। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया जनाब B. P. Gupta साहब। मैं अब बिला तमहीद जिस शख्सियत का आप लोगों ने इंतज़ार किया और यकीन यकीनन वक्त काफ़ी हो चुका है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि जिस शख्सियत का आपने इस तरीक़े से इंतज़ार किया है, इंशाअल्लाह अपने वक्त को कुर्बान करेंगे और अच्छी तरीक़े से हम सुनेंगे उनको। हज़रत Maulana Tahir Madni साहब की शख्सियत मोहताज तारुफ़ नहीं है। बस इतना कह देना चाहता हूँ कि आप तहरीक इस्लामी के सरगर्म सरगर्म कारकुन हैं और किसी भी मौके पर आपको मदऊ किया जाता है तो आप अपनी तमाम मसरूफ़ियतों के बावजूद दीन की खिदमत के लिए बसद खुलूस हमारे दरमियान हाजिर हो जाते हैं। Maulana Tahir Madni साहब बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता इस्लामी इदारा जामिअतुल फलाह के डायरेक्टर भी हैं। आप राष्ट्रीय उलमाए कौंसल के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। मैं उन्हें इस शेर के साथ दावत देता हूँ कि मेरे तो हुस्न ख़यालों के इंतखाब हो तुम, मेरे तो हुस्न ख़यालों के इंतखाब हो तुम, चमन में फूल बहुत हैं मगर गुलाब हो तुम। मैं बहुत ही मोहब्बत व एहतराम के साथ हज़रत Maulana Tahir Madni साहब को मदऊ करता हूँ कि वो आएँ और हम सब के सामने मवाइज़ हसना से हम सबको मुस्तफ़ीज़ फ़रमाएँ।
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अतबाइहि अजमईन।
अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल मुमिनून वल मुमिनातु बाज़ुहुम अौलियाउ बाज़ यअमुरून बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व युक़ीमून अस्सलाह व युतून ज़काह उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमन निसाउ शक़ाइक़ुर रिजाल। मोहतरम जनाब B. P. Gupta साहब, बुज़ुर्गों, भाइयों और माँ और बहनों, मेरे लिए ये खुशी और मसर्रत की बात है कि इस वक्त आपके दरमियान एक अहम मौजू Tahffuz-e-Namoose-e-Niswan aur islam पर कुछ इज़हार ख़याल का मौका मिल रहा है। औरतों के ताल्लुक़ से इस्लाम को बहुत बदनाम किया गया है और बहुत सारे इल्ज़ामात लगाए गए हैं और बहुत सारी मिसअंडरस्टैंडिंग लोगों के दरमियान पाई जाती है। ये सही है कि हमारा समाज और हमारा मुआशरा इस्लामी तालीमात के मुताबिक आइडियल और मेयारी नहीं है, लेकिन अगर इस्लाम के बारे में कोई राय देनी है तो कुरान और हदीस में जो इस्लाम का तसव्वुर है, इस्लाम की तालीमात हैं, उसकी रोशनी में राय देनी होगी। मुसलमानों के बारे में राय दी जा सकती है, उनके समाज के बारे में राय दी जा सकती है, लेकिन किसी धर्म के बारे में अगर राय देनी हो तो उसके ग्रंथों को देखना होगा, उसके उसूलों को देखना होगा और उसकी तालीमात को देना होगा। आज मुस्लिम समाज में बहुत सी ख़राबियाँ पाई जाती हैं, मुस्लिम सोसाइटी में बहुत से उयूब पाए जाते हैं, उनको दूर करना, उनकी इस्लाह करना, ये हम सबकी ज़िम्मेदारी है और उसकी कोशिश करनी चाहिए। लेकिन एक बात बिल्कुल वाज़ेह रहनी चाहिए कि इस्लाम किसी की जागीर नहीं है और कुरान किसी का धरोहर नहीं है। इस्लाम मानवता के नाम अल्लाह का और ईश्वर का संदेश है और उस पर सारी मानवता का अधिकार है। मेरा जितना अधिकार है उससे ज़र्रा बराबर कम गुप्ता साहब का नहीं है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान ने उनको रहमतुल लिल आलमीन बना करके भेजा है। वो किसी ख़ास गरोह के लिए नहीं आए, किसी ख़ास जमात के लिए नहीं आए, किसी ख़ास ज़माने के लिए नहीं आए, किसी विशेष युग के लिए नहीं आए, वो सारी दुनिया के लिए रहमत बन कर के आए। और जब तक दुनिया है उस वक्त तक उनका पैगाम है, उनकी ज़िंदगी है, उनकी शिक्षाएं हैं, उनकी जीवनी है। उससे फ़ायदा उठाना ये सबकी ज़िम्मेदारी है। ये सही है कि जो मुसलमान हैं, जो अपने आप को उनकी तरफ मंसूब करते हैं, उनकी दोहरी ज़िम्मेदारी है और उनकी ड्यूटी डबल है। एक तरफ तो वो ईमानदारी के साथ जो तरीक़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है उसके ऊपर अमल करें और अपने घर को, ख़ानदान को, अपने समाज को उसके मुताबिक ढालें और बनाएं, और दूसरी तरफ मोहब्बत के साथ सारे इंसानों तक अल्लाह के इस पैगाम को पहुंचाएं। ये एक अमानत है जिसे हमें तमाम लोगों तक पहुंचाना है, और ये दोनों ज़िम्मेदारी अदा करके ही हम अल्लाह ताला की रज़ा और उसकी खुशनुदी हासिल कर सकते हैं। इसमें से अगर किसी में भी कोताही होगी तो हम पकड़ से बच नहीं सकते। औरत का क्या मकाम है, क्या मर्तबा है, औरत को क्या इज़्ज़त दी है इस्लाम ने, और किस तरीके से औरतों के हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया है, औरतों के नामूस का तहफ़्फ़ुज़ किया है, ये तारीख़ का एक हिस्सा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ लाए तो उस वक्त औरतों की जो हालत थी उस पर बहुत ज़्यादा तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सी बातें आपके सामने आई हैं। आप ये देखिए कि जिस मुआशरे में, जिस समाज में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आँख खोली थी, अरबों का जो माहौल और उनका जो समाज और उनकी जो सोसाइटी थी, वहाँ सूरत हाल ये थी कि अगर किसी के यहाँ बच्ची की पैदाइश होती थी तो उसका चेहरा उतर जाता था। वैज़ा बुशर अहदुहुम बिल उनसा ज़ल्ल वजहु मुसवद्दा वहुव कज़ीम यतवारा मिनल कौम मिन सूए मा बुश्शिर बिही अयुमसिकुहु अला हूनिन अम यदुस्सुहु फ़ित्तुराब। जब किसी को ये बताया जाता था कि तुम्हारे यहाँ बच्ची पैदा हुई थी, पैदा हुई है, तो उसका चेहरा उतर जाता था और वो लोगों से छुपता था। क्या करे वो, ज़िल्लत और रुसवाई के साथ उसको बाकी रखे या उसको ज़मीन में ले जा कर के दफन कर दे। कितनी संगदिली की बात थी कि अरब के मुआशरे में ज़िंदा बच्चियों को गाड़ दिया जाता था, दरगोर कर दिया जाता था, दफन कर दिया जाता था। कुरान ने कहा वैज़ल मऊदत सुइलत बेअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत। याद करो क़यामत के वक्त जब ज़िंदा दरगोर की हुई बच्ची से पूछा जाएगा कि किस जुर्म में इसका कत्ल हुआ, किस गुनाह में इसका कत्ल हुआ।
ऐसा माहौल था, ऐसा मुआशरा था, ऐसा समाज था। उस समाज में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और आपने कुरान के ज़रिए से, अपने इरशादात के ज़रिए से औरत को उसका मकाम दिया, सम्मान दिया, इज़्ज़त दिया, एहतराम दिया और मुआशरे में उसका रोल और उसका किरदार मुतय्यन किया। इस्लाम ने किन किन पहलुओं से औरतों को इज़्ज़त दी है? कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, वमन यामल मिन अस्सालिहात मिन ज़करिन औ उन्सा वहुव मुमिन फ़उलाइका यदखुलून जन्नत वला युज़लमून नक़ीरा। जो भी नेकी करेगा, चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो, चाहे वो पुरुष हो चाहे वो नारी हो, वो जन्नत में जाएगा और अल्लाह की रज़ा हासिल करेगा। नेकी करना, जन्नत हासिल करना, सवाब हासिल करना, इस पर मर्दों का भी अधिकार है, औरतों का भी अधिकार। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे औरत को महरूम किया जाए या नारियों को वंचित किया जाए। इल्म हासिल करना, ज्ञान हासिल करना, नॉलेज हासिल करना, ये मर्द का भी फरीज़ा है, ज़िम्मेदारी है, औरत की भी ज़िम्मेदारी है। आपने फरमाया तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ल मुस्लिम, इल्म हासिल करना यह हर मुसलमान की ज़िम्मेदारी, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो। और आप ये देखिए कि इन तालीमात का नतीजा ये हुआ कि सहाबियात ने मुख्तलिफ़ उलूम और फ़नून में कमाल पैदा किया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कुरान में और फ़िक़्ह में, हदीस में इतनी महारत रखती थीं कि मर्द उनसे आकर के मसला पूछते थे। कई हज़ार हदीसें हैं जिनकी रवायत हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने की है। बड़ी आलिमा थी, बड़ी मुफस्सिरा थी, बड़ी फाजिला थी। तो इल्म का दरवाज़ा सबके लिए खुला। फिर इसी तरीके से आप देखिए, कमाने का हक, मिल्कियत का हक, लिर्रिजाल नसीबुम मिम्मा इक्तसबू व लिन्निसाए नसीबुम मिम्मा इक्तसबना। मर्दों का हिस्सा है जो वो कमाए, औरतों का हिस्सा है जो वो कमाए। हज़रत खदीजा कितनी मालदार थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली ज़ौजा मोहतरमा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज के सिलसिले में तरह तरह के एतराज़ात किए जाते हैं। तारीख़ ये बताती है कि जब आपकी पहली शादी हुई मक्का मुकर्रमा में, उस वक्त आपकी उम्र 25 साल थी और एक बेवा हज़रत खदीजा से आपकी शादी हुई जिनकी उम्र 40 साल थी, 15 साल का डिफरेंस था। और उनकी हयात में आपने कोई शादी नहीं की, बाकी शादियां बाद में हुई हैं। और हज़रत आयशा के अलावा जितनी शादियां हुई हैं सब बेवा औरतों से किया आपने। और मुख्तलिफ़ उसकी हिकमतें थीं, मुख्तलिफ़ मसलहतें थीं, दावती लिहाज से, समाजी लिहाज से, जिस मिशन को आप लेकर के आए थे उस मिशन को आगे बढ़ाने के लिहाज से मुख्तलिफ़ हिकमतें और मसलहतें थीं, जिसकी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो शादियाँ की।
तो औरत को मिल्कियत का हक है, औरत को कमाने का हक है, वो अपने माल में तसर्रुफ़ कर सकती है, जिस तरीके से चाहे उसे हुदूद इलाही के अंदर रहते हुए उसको खर्च कर सकती है वो। फिर इसी तरह से आप देखिए, समाज को बनाना और समाज के अंदर भलाइयों को कायम करना और समाज से बुराइयों को मिटाना, ये मर्द की भी जिम्मेदारी है, औरत की भी जिम्मेदारी है। वल मुमिनून वल मोमिनातु बाज़ुहुम अउलिया बाज़, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के रफ़ीक हैं, एक दूसरे के गमगुसार हैं। यामुरून बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर, ये दोनों भलाई का हुक्म देते हैं, बुराई से रोकते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते हैं। उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह, जी जो लोग इन औसाफ के हामिल हैं उन पर अल्लाह की रहमत है, उन पर अल्लाह की रज़ा है। तो समाज के अंदर इस्लाह का काम करना, भलाई का काम करना, ये मर्दों की भी जिम्मेदारी है, औरतों की भी जिम्मेदारी है, मर्दों की भी ड्यूटी है, औरतों की भी ड्यूटी है। इसी तरह से समाज के अंदर एक जिम्मेदाराना हैसियत इस्लाम ने मर्द को भी दी है और औरत को भी दी है। आपने फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रईयतिही यौमल क़ियामा, तुम में का हर एक जिम्मेदार है, निगरां है, निगहबान है, और उनकी ज़ेर निगरानी जो लोग हैं उनके बारे में क़यामत के दिन उनसे पूछा जाएगा, उनसे सवाल किया जाएगा। मर्द भी जिम्मेदार है और औरत भी जिम्मेदार है। तो मुख्तलिफ़ हैसियतों से, चाहे वो दीनी हैसियत हो, समाजी हैसियत हो, सिविल हैसियत हो, हर हैसियत से औरतों को पूरा मकाम दिया गया है, उनको इज़्ज़त और उनको एहतराम दिया गया है, उनको पूरा पूरा सम्मान दिया गया है, उनके पूरे हुकूक़ हैं जो कुरान और हदीस के अंदर मौजूद हैं, जिसका एतराफ़ दूसरे लोगों ने भी किया है। वरासत का हक़ इस्लाम ने दिया। इससे पहले तो ऐसा होता था जाहिली समाज में कि कोई शख्स मरता था तो उसकी बीवी भी वरासत का एक हिस्सा हो जाती थी, वो भी एक माले मौरूस हो जाती थी। कुरान ने कहा वला तरसुन निसा करहा, वरासत में वो हक नहीं देते थे औरतों को। वो कहते थे जो तलवार उठाता है, जो जंग करता है, जो कबीले की मुदाफ़त करता है, वो वारिस होगा, उसे मिल्कियत का हक होगा। लेकिन कुरान ने ऐलान किया लिर्रिजाल नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून वलिन निसाए नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदान वल अक़रबून मिम्मा क़ल्ल मिन्हु औ कसुरा नसीबम मफरूज़ा। वालिदैन और रिश्तेदार जो छोड़ के जाते हैं उस तरके में मर्दों का भी हिस्सा है, औरतों का भी हिस्सा है। बीवी की हैसियत से वारिस होती है, माँ की हैसियत से वारिस होती है, बेटी की हैसियत से वारिस होती है, बहन की हैसियत से वारिस होती है। और वरासत का मामला ऐसा है कि कुरान ने तफसील के साथ सूरह निसा में इसका जिक्र किया है और किसका कितना हक है उसे बताया है, और बड़ी ताकीद है कि अल्लाह की हुदूद हैं, अगर तुम इसका लिहाज नहीं करोगे तो अल्लाह के अजाब से तुम बच नहीं सकते। ये अफसोस की बात है कि हमारे मुआशरे में औरतों को वरासत में देने का रवाज नहीं है। ये बहुत गलत चीज़ है जिसे हमें ख़त्म करना चाहिए। वरासत में जिसका जितना हक है उसे मिलना चाहिए। ऐसा ना हो कि बेटे वरासत में हिस्सा पाएँ और बेटियाँ रह जाएँ, भाई वरासत में हिस्सा पाएँ और बहन रह जाएँ। बीवी का जो हक है मिलना चाहिए, माँ का जो हक है मिलना चाहिए, बेटी का जो हक है मिलना चाहिए, बहन का जो हक है मिलना चाहिए। तो वरासत का पूरा जो कानून है इस्लाम का, उसमें औरतों के हुकूक मुतय्यन किए गए हैं। तो मुख्तलिफ़ हैसियतों से इस्लाम ने औरतों के हुकूक और उनके मकाम और मर्तबे का लिहाज किया है। अलबत्ता यह है कि औरतों के साथ फ़ितरी तौर से कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो उनकी खुसूसियत है। आज बड़ी आज़ादी की बात होती है, मसावात की बात होती है और मर्दों के शाना बशाना औरतों को खड़ा करने की बात होती है, और बहुत चालाकी के साथ, बड़ी अय्यारी के साथ औरतों का इस्तेहसाल किया जाता है और औरतों के ऊपर डबल और दोहरी जिम्मेदारी डाली जाती है। बात चीज़ें तो ऐसी हैं जो औरतों के साथ ख़ास हैं, मर्द तो उसमें कोई हिस्सा नहीं बटा सकता। आप ये बताइए कि विलादत की जिम्मेदारी, बच्चा जनने की जिम्मेदारी, ये तो औरत की खुसूसियत है। क्या मर्द इसमें हिस्सा बटा सकता है? वो तो उसे ही करना है। अपने बच्चे को नौ महीने पेट में लेकर के वो औरत चलती है, कितना बड़ा बोझ है जो वो उठाती है। फिर बच्चे की परवरिश करती है, उसको दूध पिलाती है, उसकी हजानत है, उसकी रजात है। मर्द इसमें कुछ कर सकता है? ये तो औरत की खुसूसियत है, इसलिए औरत का दर्जा भी बहुत है। एक साहिबी ने पूछा अल्लाह के रसूल से, मन अहक़ुन्नास बेहुस्न सहाबती या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, मेरे हुस्न सलूक का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है? आपने कहा उम्मो का, तुम्हारी माँ। उन्होंने कहा उसके बाद कौन है? आपने कहा तुम्हारी माँ। उन्होंने कहा उसके बाद कौन है? आपने कहा तुम्हारी माँ। चौथी बार जब उन्होंने कहा उसके बाद कौन है, तब आपने कहा कि तुम्हारे वालिद। तो वालिद के मुकाबले में वालिदा का दर्जा तीन गुना बढ़ा हुआ है, इसलिए कि जो कुर्बानियाँ देती है एक माँ, वो कोई दूसरा नहीं दे सकता।
तो औरत की जो खुसूसियात हैं, जो चीज़ें उसके साथ मखसूस हैं, आप उसको नज़रअंदाज करते हैं, उसके साथ और बोझ भी उसके ऊपर डालते हैं और जिम्मेदारियां भी उसके ऊपर डालते हैं ताकि उसकी कमर टूट करके रह जाए और ख़ानदान का जो निज़ाम है, बच्चों की परवरिश का जो निज़ाम है, वो दरहम बरहम होकर के रह जाए। आज इसे औरत की आज़ादी का नाम दिया गया है। औरतों के ऊपर दोहरी जिम्मेदारियां डाल करके औरत की कमर तोड़ दी गई है और उसे तहरीर मरा और आज़ादी निस्वा का नाम दिया गया। इस्लाम इसका कायल नहीं। इस्लाम इस बात का ख्याल करता है कि किसके साथ क्या खुसूसियात हैं, उसके लिहाज से उसकी ज़िम्मेदारी होनी चाहिए, उसके लिहाज से उसकी ड्यूटी होनी चाहिए, कामों को तकसीम करना चाहिए। जो जिस काम के लिए मुनासिब है वो काम उसके ज़िम्मे होना चाहिए। एक औरत के अंदर जो मोहब्बत है, उसके अंदर जो रिक्कत है, उसके अंदर जो नरमी है, उसके अंदर जो लुत्फ़ है, उसके अंदर जो करम है, जिसकी वजह से वो अपने बच्चे की परवरिश करती है, वो मर्द नहीं कर सकता है, बाप नहीं कर सकता है। कैसे कैसे वो अपने बच्चे के लिए जतन करती है, उसकी थोड़ी सी तकलीफ बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं होती। वो माँ है, उस माँ की ममता है। एक बार कुछ कैदी आए हुए थे, उन कैदियों में एक औरत बहुत ही बेचैनी के आलम में इधर उधर भाग रही थी, उसका बच्चा खो गया था। थोड़ी देर के बाद वो बच्चा जब नज़र आया, दौड़ के गई और उसको उठा करके उसने अपने सीने से लगा लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बेहतरीन मुअल्लिम थे, बेहतरीन मुरब्बी थे, बेहतरीन ट्रेनिंग देने वाले थे, वो इस तरह के मौक़े का इस्तेमाल करते थे। आपके साथ सहाबा बैठे हुए थे, आपने कहा ये बताओ कि ये औरत इस बच्चे को आग में फेंक सकती है? उन्होंने कहा कैसे फेंक सकती?